अयोध्या में जो कुछ भी होगा वो संवैधानिक तरीके से होगा। संभावना ये थी कि सुप्रीम कोर्ट से कोई निर्णय आता, पर सुप्रीम कोर्ट छोटे छोटे मामलों में तो निर्णय देता चला जा रहा है, पर ये बहुत महत्वपूर्ण जो सौ करोड़ हिंदुओं से जुड़ा हुआ मामला है उसे सुप्रीम कोर्ट ने लटकाने का काम किया है, तो वहाँ आशाएं क्षीण हो गई हैं। तो अब सौ करोड़ हिंदुओं की इच्छा है, देश के धर्माचार्य की इच्छा है, संघ परिवार की इच्छा है कि अयोध्या में शीघ्र मंदिर बने। अभी नहीं तो कभी नहीं की स्थिति में आंदोलन पहुंच गया है, तो चाहे अध्यादेश हो या सोमनाथ की तर्ज पर कानून बने या अथवा नरसिंहा राव ने ज़मीन का जो अधिग्रहण कर लिया था वो ज़मीन राम जन्मभूमि न्यास को दे दी जाए, जो कुछ भी हो, पर मेरा मानना है 2019 के लोकसभा चुनाव से पहले अयोध्या में मंदिर का निर्माण प्रारंभ होगा।
महाराज जी, अगर एक स्थिति ऐसी आती है कि सेंट्रल गवर्नमेंट इस कोई अध्यादेश नहीं लाती है, तो उन स्थितियों में जो धर्माचार्य हैं, जो संत हैं, जो सरकार में शामिल है सा, सांसद के रूप में, उनके क्या क्या रुख रहने वाला है?
हम हम लोग संत आगे तक की देख लेते और मैं तो साक्षी हूँ, तो अगर मगर तगर में विश्वास नहीं रखता। मुझे पता है कि 2019 के चुनाव से पहले निर्माण प्रारंभ हो जाएगा।